सतपुड़ा भवन में खाक हुए दस्तावेज किसी हादसे का हुए हैं शिकार या फिर साजिश का, करेंगे आज इस पर बात। अगर सुनना चाहते हैं तो यहाँ रुक सकते हैं आप। नमस्ते, मेरा नाम विवान है और आप सभी पंजाब केसरी देख रहे हैं। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में बीते दिन चार बजे से लगातार कई घंटों तक बेकाबू हुई आग ने सतपुड़ा भवन में कई महत्वपूर्ण दस्तावेजों को जलाकर खाक कर दिया। इसकी खबरें आप लोग लगातार अपनी टीवी स्क्रीन, फ़ोन की स्क्रीन जैसे मुझे अभी देख रहे हैं और कई अलग-अलग माध्यमों से लगातार अपडेट ले रहे होंगे। इसको लेकर के अब कांग्रेस जो है वो इस पूरी आगजनी को साजिश बता रही है, तो वहीं मध्य प्रदेश सरकार और बीजेपी इसे हादसा बता रही है। कांग्रेस के मुखर होकर के बोले जाने के लिए जाने जाने वाले हमेशा लगातार मध्य प्रदेश सरकार और केंद्र सरकार को अपनी बयानबाजी से घेरने में लगे दिखने वाले राऊ विधानसभा से विधायक और पूर्व मंत्री जीतू पटवारी ने ये कहा है कि चुनाव से पहले ही इस प्रकार के दस्तावेज जला दिए जाते हैं। उन्होंने वर्ष 2018 के चुनाव से कुछ महीनों पहले की समयावधि बता करके भी ये बताया है कि इससे पहले भी इस प्रकार की एक आगजनी हुई, उससे पहले भी विधानसभा चुनाव से पहले इस प्रकार के किसी आगजनी की बात उन्होंने बताई है और साफ तौर पर इस पूरी आगजनी को साजिश बताया है, भ्रष्टाचार भी बता रहे हैं। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश कांग्रेस के सर्वे सर्वा कमलनाथ भी इस पूरे मामले को भ्रष्टाचार बता रहे हैं। उन्होंने प्रश्न खड़े किए हैं मध्य प्रदेश सरकार पर, भाजपा पर कि ये आग लगी है या लगाई गई है। उन्होंने ये भी कहा है कि जहां एक तरफ बारह हजार दस्तावेजों के जलने की बात सामने आ रही है, तो वहीं वो ये कह रहे हैं कि न जाने कितने हजार दस्तावेज जलकर खाक हुए होंगे। अब आ जाते हैं भाजपा पर, मध्य प्रदेश सरकार पर। इस पूरी आगजनी को लेकर के मध्य प्रदेश सरकार ने उच्च स्तरीय जांच के आदेश दे दिए हैं। वहीं प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कहा है साजिश वाले कांग्रेस के आरोप को लेकर के कि हादसे में भी कांग्रेस अवसर ढूंढती है और इन सब के साथ में उन्होंने ये कहा है कि चार हजार कर्मचारी अंदर हैं, वो कैसे केरोसिन और पेट्रोल लेकर जा सकते हैं। दस्तावेजों के खाक होने को लेकर के उन्होंने कहा कि कई दस्तावेज हार्ड डिस्क और पेन ड्राइव में हैं, उसे जल्द ही रिस्टोर कर लिया जाएगा। और वहीं कर्मचारियों की वैकल्पिक व्यवस्था को लेकर के उन्होंने कहा है कि आज शाम से ही उनके बैठने की व्यवस्था कर दी जाएगी और दफ्तर सुचारू रूप से चालू हो जाएगा। अब इन सब के बीच में जहां मैंने आपको भाजपा और कांग्रेस की पूरी बात जो फिलहाल सामने आ रही है, यानी हादसे और साजिश को लेकर के जो फिलहाल लगातार बातचीत चल रही है, इससे प्रदेश की जो सियासत है वो गरमाई हुई है, वो मैंने आप लोगों को रखी। इस पूरे मामले की ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट बीते दिन कई घंटों तक लगातार पंजाब केसरी सतपुड़ा भवन के सामने बना रहा। आप थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे की तरफ जाएंगे तो ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट देख सकते हैं। और इन सब के साथ में फिलहाल जो इस पूरे मामले में अपडेट आएगी उसके लिए मैं लगातार ग्राउंड जीरो पर बना हुआ हूं। भोपाल से आप सबका मैं विवान।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई video की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये video Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।